मध्य प्रदेश के सिवनी नगर के बस स्टैंड में सुहाने पंप के सामने बन रही पुलिया विवादित हो चुकी है। विधायक मुनमुन की निधि से दी गई लगभग 50 लाख की राशि से नाला व पुलिया निर्माण के लिए आरईएस विभाग को अधिकृत कर जिला कलेक्टर क्षितिज सिंघल ने दो माह के भीतर एक साइड की पुलिया बनाकर यातायात आरंभ करने के सख्त निर्देश दिए थे। तत्कालीन प्रभारी कार्यपालन यंत्री प्रेम कुमार कुसमारे ने कोटेशन का खेल कर बरघाट की चर्चित एजेंसी नियाज कंस्ट्रक्शन को कार्य तो सौंप दिया, लेकिन जैसे ही विभाग में पूर्णकालिक कार्यपालन यंत्री उपेंद्र कुमार मिश्रा नियुक्त हुए, ठेकेदार ने कार्य अधूरा छोड़ अपना बोरिया बिस्तर बांध लिया। इसका मुख्य कारण नव पदस्थ ई को मानसिक रूप से परेशान करना था, क्योंकि प्रेम कुमार कुसमारे का तबादला मंडला कर दिया गया है, लेकिन स्वास्थ्य कारणों का हवाला देकर वे वहां ज्वाइन नहीं कर रहे हैं। सिवनी में बैठकर कुसमारे वर्तमान कार्यपालन यंत्री उपेंद्र कुमार मिश्रा की छवि को कलेक्टर के सामने धूमिल करने विभाग में लगभग 12 वर्षों से पदस्थ सहायक यंत्री सरस्वती नागेश्वर व प्रभारी एसडीओ राजाराम सनोडिया के माध्यम से प्रयास करने में लगे हैं। विभागीय सूत्र बताते हैं, जिस ठेकेदार ने पूर्ण हो चुकी पुलिया पर आवागमन आरंभ करने के लिए सड़क बनाई है, उसे पीस वर्क के आधार पर भुगतान किया जा सकता है, लेकिन एसडीओ राजाराम सनोडिया भी कुसमारे की तरह स्वास्थ्य कारणों का हवाला देकर अवकाश पर है। वहीं सहायक यंत्री सरस्वती नागेश्वर कार्य अधूरा छोड़ भागे नियाज कंस्ट्रक्शन को भुगतान करने के लिए पहले बिल बनाने में व्यस्त है, जबकि कार्यपालन यंत्री कार्य अधूरा छोड़ गए इस ठेकेदार को भुगतान नहीं करने के संकेत पहले ही दे चुके हैं। बताया जाता है कि इस पूरे षड्यंत्र में आरईएस विभाग में छपारा का चर्चित ठेकेदार मुख्य किरदार निभा रहा है, जो चाहता है कि कलेक्टर किसी तरह मिश्रा को ई के पद से अलग कर प्रेम कुमार कुसमारे को पुनः प्रभारी कार्यपालन यंत्री सिवनी बना दे, ताकि कुसमारे के कृपा पात्र ठेकेदार पहले ही व्यापक भ्रष्टाचार कर विभागीय कार्यों का संपादन कर आर्थिक लाभ अर्जित करें। दरअसल कार्यपालन यंत्री उपेंद्र कुमार मिश्रा ईमानदार होने के साथ साथ कटकम मिजाज के अधिकारी हैं। वे विभाग के नियमों का पालन कर कार्य करवाने में रुचि ले रहे हैं। ऐसे में कुसमारे के कार्यकाल में जिन ठेकेदारों ने मनमानी तरीकों से घटिया कार्य किए थे, वे किसी भी हाल में कार्यपालन यंत्री को सिवनी से हटाने में लगे हुए हैं। विभागीय सूत्र बताते हैं कि सहायक यंत्री सरस्वती नागेश्वर ने कार्यालय में पदस्थ समय पाल पर दबाव बनाकर सड़क निर्माण करने वाले ठेकेदार का बिल नहीं बनाने के लिए प्रयास किया, लेकिन जब बिल बन गया तो उसमें अनेक तकनीकी खामियां निकालकर किसी भी तरह भुगतान न हो इस बात का प्रयास किया जा रहा है, जिससे कार्यपालन यंत्री श्री मिश्रा परेशान है। वहीं ठेकेदार भी भुगतान न होने के कारण सड़क का डामरीकरण नहीं कर पा रहा है।